नमस्कार दोस्तों, भूपेंद्र सिंह आप सभी का फिर से Exam GURU में स्वागत करता हूं। दोस्तों, उनहत्तर शिक्षक भर्ती के संदर्भ में हम आपके सामने आज बहुत बड़े अपडेट लेकर आए हैं जो उत्तर कुंजी विशेष प्रकरण से संबंधित है। दोस्तों, आप सबको बता चलें कि कल इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा लगा हुआ है जो उत्तर कुंजी मामले से संबंधित है और बहुत सारे भाई बहन इसमें ऐसे भी हैं जो उत्तर कुंजी से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं और कहीं ना कहीं उनका अवश्य हित इसमें मारा जा रहा है। और आप सबको बता चलें कि जो उत्तर कुंजी का जो मामला है ये बहुत ही विस्तृत मामला है। अगर यह आसानी से सोल्व हो जाता तो कहीं ना कहीं इसमें एक या दो या तीन नंबर वाले भाई बहन जो इस भर्ती से बाहर हो चुके हैं वे इस भर्ती में शामिल हो सकते थे और अवश्य ही इस भर्ती में वे अपनी पकड़ बना चुके होते। तो दोस्तों, कल आप सभी का मुद्दा इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, उत्तर कुंजी का जो मामला था वो सिंगल बेंच से होता होता वो आपका सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट से फिर वह आपका डबल बेंच के लिए ट्रांसफ़र कर दिया गया और यह आदेश दिया गया कि इस मामले को शीघ्र ही दो माह में निपटा कर भर्ती प्रक्रिया को सुचारू रूप से शुरू किया जाए। किंतु इस मामले को लगभग पाँच से छः माह हो चुके हैं और अभी तक यह मामला निस्तारित नहीं हो चुका। बार बार इस पे या तो लंबी डेट लगती है, अगर लंबी डेट लगती है तो इसकी सुनवाई नहीं होती है। अगर यह मामला निस्तारित होता तो इसमें कहीं ना कहीं बहुत सारे अभ्यर्थियों के इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता और कहीं ना कहीं इसमें ऐसे अभ्यर्थी भी हैं जो बिल्कुल बॉर्डर लाइन पर हैं, एक या दो नंबर से भी हैं। अगर उनको एक या दो नंबर मिल जाते हैं और उनका अच्छा गुणांक है वो इस भर्ती में शामिल होते हैं और अपनी इसमें एक सीट पक्की अवस्था ही वो कर लेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के सामने अवश्य लेकर आते हैं। दोस्त, चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सबको बता चलें कि सरकार द्वारा कहीं ना कहीं इस भर्ती को लटकाने का प्रयास अवश्य ही किया गया था और सरकार अपने प्रयास में सफल भी रही। लगभग इस भर्ती को दो साल इसको ऐसे ही लटका लटका दिया गया और आप सभी जानते हैं दो साल में कि सरकार ने कितना अपना राजस्व इसमें बचा चुकी होगी। आप सभी ज्ञानी हैं और आप सभी अनुमान इसमें लगा सकते हैं। कहीं ना कहीं सरकार के जो अधिकारी हैं उनको ऐसा आदेश दिया जाता है कि जानबूझकर इसमें ऐसी गलती हो कि जिससे कि इस भर्ती को लटकाया जा सके। और सभी जो अधिकारी आईएएस लेवल के होते हैं इस भर्ती में <clears throat> कुछ ऐसी कमियां छोड़ दी हैं जिससे भर्ती इतने समय तक लटक रही।
अब बात करते हैं जो उत्तर कुंजी प्रकरण के जो कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, जिस पर आपको नंबर मिलने की पूरी पूरी संभावना इसमें बनी हुई है। फर्स्ट में बात करते हैं नाथ संप्रदाय। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक क्वेश्चन इसमें नाथ संप्रदाय मच्छिंद्रनाथ संपर मच्छिंद्रनाथ से संबंधित इसमें पूछा गया था कि नाथ संप्रदाय के जो जो थे वो कौन थे। तो इसमें आप सबको पता चले कि सभी ने गोरखनाथ को इसमें जो किताबें एन सी बुक में है, गोरखनाथ है, जबकि सरकार द्वारा मच्छिंद्रनाथ इसमें माना गया है। और इसका एक ताज़ा उदाहरण आप सबको बता चलें, 2016 टीजीटी हिंदी में सेम यही क्वेश्चन इसमें पूछा गया था और इसमें मच्छिंद्रनाथ और गोरखनाथ इन दो, ये दोनों ऑप्शन थे, किंतु इसमें गोरखनाथ को इसमें सही माना गया था। जो जो आयोग की जो उत्तर कुंजी थी उसमें गोरखनाथ को इसमें सही माना गया था। तो उसी के आधार पे आप सबको पता चले कि जब आयोग ही, जब इससे बड़ा आयोग खुद गोरखनाथ को इसमें संप्रदाय मांग रहा है और, और सरकार ने इसको मच्छिंद्रनाथ माना है, तो दोस्तों आप सबको पता चले जो इस पर जो बहस कल होगी इसमें आप सभी को इसमें इस पर पहले बहस बहस हो चुकी है लखनऊ बेंच में, इस पर भी जो जज साहब थे नंबर देने के लिए तैयार हो गए थे, किंतु कुछ ऐसी परिस्थिति उत्पन्न होगी कि यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा। तो उम्मीद है कि इसमें आप सभी को कॉमन नंबर मिलेगा, क्योंकि जब किसी क्वेश्चन में दो या तीन या एक या दो मतलब दो ऑप्शन सही होते हैं तो उसमें आपको कॉमन नंबर ही इसमें अवश्य ही मिलता है। और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की, जो क्वेश्चन नंबर दो में आपका एक परिभाषा वाला क्वेश्चन था। तो दोस्तों जो सरकार ने इस परि-, परिभाषा का जो सही ऑप्शन माना था वो कहीं भी किसी भी किताब में नहीं है, क्योंकि आप सबको बता चलें कि यह जो परिभाषा दी गई थी वो ग्राम वालफेयर के द्वारा दी गई थी। और आप सभी ये भी जानते हैं कि जब कोई परिभाषा कोमा इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखी जाती है, अगर उसमें जरा सी बिंदी <clears throat> या एक दो अक्षर या एक दो शब्द का भी उलटफेर हो जाता है तो वह परिभाषा परिभाषा का अर्थ तक इसमें बदल जाता है। जो सरकार ने माना था वो वेलफेयर ग्राम वेल माना था। और दोस्तों आप सबको बता चलें किसी भी मनोवैज्ञानिक की बुक में या दर्शन शास्त्र की बुक में ग्राम वालफेयर नाम का कोई भी मनोवैज्ञानिक दर्शन, दर्शन शास्त्र इसमें नहीं है, क्योंकि ग्राम वालफेयर तो है किंतु वालफेयर ग्राम इसमें नहीं है। तो आप सभी को इस पर हंड्रेड वन परसेंट इस क्वेश्चन पर आपको नंबर मिलने की पूरी पूरी संभावना है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की।
अगला है आपका प्रति व्यक्ति आय। तो दोस्तों, इसमें प्रति व्यक्ति आय को सरकार ने परिवार उपभोग व्यय को ही इसमें माना है और समय समय पर समिति गठित होती हैं और गठित समिति के अनुसार ही इसमें उपभोग व्यय व्यय, परिवार उपभोग व्यय, कुल आमदनी खर्च, इस तरह की अपनी अपनी शर्तें प्रकट करती है। किंतु क्वेश्चन में ऐसा किसी भी समिति का इसमें नाम नहीं लिया गया। तो उम्मीद कर सकते हैं कि आपको इस नंबर, इस प्रश्न पे भी <clears throat> आपको कॉमन नंबर अंक मिलने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि दो क्वेश्चन इसके सही हैं, दो जो ऑप्शन थे इसके दोनों ऑप्शन इसमें सही बताए गए हैं। तो अब आपको इसमें प्रति व्यक्ति आय पर इसको कॉमन अंक मिलने की पूरी पूरी <clears throat> संभावना है। और वहीं बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका संविधान सभा का। तो दोस्तों, जो आपका संविधान सभा वाला क्वेश्चन है, आप सब जानते हैं कि जब संविधान सभा का संरचना हो रही थी तो इसमें अस्थायी सच्चिदानंद को इसमें बनाया गया था और दूसरे नंबर पर राजेंद्र प्रसाद को इसमें स्थायी रूप से बनाया गया था। तो दोस्तों, आप सबको पता चले, इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं पूछा गया कि स्थायी और अस्थायी के बारे में इसमें कोई भी वर्णन इसमें नहीं था। केवल इसमें यही पूछा गया था सर्वप्रथम सभा, संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे वो इसमें कौन थे। तो दोस्तों, आप सबको पता चलें, इस पर आपको फिफ्टी फिफ्टी कॉमन अंक मिलने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि जो सरकार द्वारा माना गया ऑप्शन था वो सच्चिदानंद को ही इसमें माना गया है, जो कि क्वेश्चन ये बिल्कुल सही है और सरकार ने भी इसको ठीक माना। इस पर आपको फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स इसको मिलने की आपको पूरी पूरी इसमें संभावना इसमें बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं आपका पढ़ने की अक्षमता। तो दोस्तों, इसमें जो पढ़ने की अक्षमता वाला क्वेश्चन है ये पूछा गया था। इसमें कुछ लोगों ने डिस्पे डिस्प्रेसिया लगाया था, कुछ लोगों ने डिसलेसिया लगाया था, किंतु सरकार ने इसको डिसलेसिया ही इसमें माना है, क्योंकि आप सबको बता चलें जो पढ़ने की जो जो अक्षमता होती है वो डिसलेक्सिया ही होती है, और जो पढ़ने लिखने की वो दोनों अलग अलग है, पढ़ने की और, और एक पढ़ने लिखने की अक्षमता होती है वो दोनों ही अलग हैं। तो इसमें जो पढ़ने लिखने की जो अक्षमता है वो डिस्प्लेसिया है और पढ़ने की जो क्षमता है वो डिसलेसिया है, क्योंकि यह क्वेश्चन सन 2011 से जब से सी टेट लागू हुआ था तब से ये बार बार किसी न किसी रूप में आ रहा है और बार बार इसका जो ऑप्शन है वो केंद्र सरकार ने भी डिसलेसिया ही इसको माना है और गवर्नमेंट ने भी इसको डिसलेसिया ही माना है। अगर कल की सुनवाई में जो वकील महोदय अपना पक्ष ठीक से रख सकें तो कम से कम इस नंबर पर भी आपको कॉमन अंक मिलने की पूरी पूरी संभावना बन जाएगी। और वहीं आप सबको बता चलें, जो कल की सुनवाई है वो अभी श्रीवास्तव की जो रिट डली हुई है इस पर बहुत ही महत्वपूर्ण सुनवाई होने जा रही है और बार बार अभी श्री अभिषेक श्रीवास्तव और विवेक विवेकद्विवेदी जी भी की जो टीम है बार बार अधिकारियों से, मुख्यमंत्री से, शिक्षा मंत्री से, शिक्षा निदेशक बार बार मीटिंग कर रही है बार बार मिल रही है और बार बार ज्ञापन दे रही है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सभी जो लखनऊ, इलाहाबाद के आसपास के हैं, विवेक द्विवेदी जी और अभिषेक श्रीवास्तव की टीम के साथ में इसमें जुड़े और इस मुद्दे को बहुत ही विस्तृत रूप से रखें, क्योंकि जिन भाई बहनों के इसमें दो या तीन से नंबर से वो इसमें रह रहे हैं, वो इस भर्ती में आसानी से शामिल हो सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो शिक्षा मित्र हैं, अगर वो एक नंबर से भी इस भर्ती से रह गए हैं उत्तर कुंजी मामले में, अगर उनको एक नंबर मिल जाता है तो उनका हंड्रेड वन परसेंट सिलेक्शन इस भर्ती में आसानी से हो जाएगा। दोस्तों, ये थी वीडियो जो हम आपके सामने लेकर आए। प्लीज़ जो भाई बहन चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें। थैंक यू दोस्त, धन्यवाद आप सभी का। भूपेंद्र सिंह।